हेलो बच्चों, आर के क्लास में आपका स्वागत है। और आज जैसे हमने क्या है, मुगल वंश, किसका? मुगल वंश का PART-2 VIDEO लेकर आए हैं, जो बिहार पुलिस और क्या है, बिहार दारोगा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या है, यानी कि मुगल वंश से लेकर हम आए हैं। क्या है, मुगल वंश से लेकर आए हैं, जो बिहार पुलिस और बिहार दारोगा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पार्ट वन अगर VIDEO अगर नहीं अगर आप देखे हैं तो पार्ट वन VIDEO भी देख लीजिएगा, ठीक ना। इसके बाद PART-2 आप VIDEO इसको देखिएगा, तब आपका थोड़ा समझ में और ज़्यादा आएगा। आइए इसको हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या दिया है, देखिए पहला इसमें क्वेश्चन क्या दिया है कि बाबर ने जिस वंश की स्थापना की उसका नाम क्या था। माने बाबर जो था जिस वंश का स्थापना किया था उसका नाम क्या था। उसका नाम क्या था? फारसी नाम था कि अफगानी नाम था कि चगताई तुर्क नाम था कि इनमें से कोई नहीं था। देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आपका सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। यानी कि चगताई तुर्क का जैसा मतलब क्या है, बाबर ने जैसे स्थापना किया था। अगला क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर टू दिया है कि बाबर पानीपत के प्रथम युद्ध में, बाबर पानीपत के प्रथम युद्ध से क्या है, युद्ध से पहले कितने बार भारत पर क्या है आक्रमण क्या है कर चुका था। मतलब बाबर जो है से पानीपत के प्रथम युद्ध से पहले, देखिए क्वेश्चन का बोल रहा है कि प्रथम युद्ध से पहले यानी कि पानीपत का जो प्रथम युद्ध जो हुआ था ना, तो उससे पहले भारत पर कितने बार आक्रमण कर चुका था। तो भारत पर जैसे मतलब क्या है आपका चार बार क्या आक्रमण क्या है कर चुका था, ठीक ना। कितना बार? चार बार आक्रमण कर चुका था। देखिए इसको इसलिए सर बोला जा रहा है कि पहले मतलब कि आपका पाकिस्तान और अफगानिस्तान जैसे मतलब क्या है उस टाइम एक में ही पड़ता था, इसीलिए मतलब क्या है इसको चार बार उधर ही आक्रमण किए थे। यानी खास करके जैसे मतलब क्या है पाकिस्तान वाला इलाका में जैसे मतलब क्या है चार बार आक्रमण बाबर किया था, ठीक ना। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन क्या दिया है कि पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर का भारत पर कौन सा आक्रमण था। देखिए अभी क्वेश्चन आपको आ गया कि भारत यानी कि पानीपत का प्रथम, पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर का भारत पर कौन सा आक्रमण था, मतलब केवां आक्रमण था। तब का राइट आंसर क्या हो जाएगा कि पांचवा आक्रमण था, ठीक ना। केवां आक्रमण था, पांचवा आक्रमण था। और पानीपत का आपका प्रथम युद्ध जो है सो मतलब क्या है, ठीक ना, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में मतलब क्या है हुआ था। कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में आपका हुआ था। अब देखिए अगला क्वेश्चन इसको देखते हैं, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर क्या है फोर, देखिए चार।
क्वेश्चन नंबर चार क्या है कि बाबर ने जिस अभियान में भेरा के किला को जीता था, ठीक ना, वह कहाँ है, ठीक ना। जो भेरा का जो किला जो जीता था वह मतलब कहाँ है, यानी किस अभियान में, तो मतलब मेवाड़ के अभियान में कि कश्मीर के अभियान में कि बाजौर के अभियान में कि गुजरात के अभियान में। तो आपका राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा कि बाजौर के अभियान में जैसे मतलब क्या है, बाबर ने जैसे मतलब क्या है भेरा का किला को जीता था। देखिए अब ऐसा भी कहा जाता है कि बाबर ने जैसे मतलब क्या है भेरा को किला को जीतने के लिए सबसे पहली बार वहीं जैसे मतलब क्या है तोफ और क्या है बारूद को तोड़, यानी कि तोफ और बारूद का प्रयोग क्या है किया था। किस किला को तोड़ने के लिए, भेरा के किला को क्या है तोड़ने के लिए किया था, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर देखिए पाँच क्या दिया है कि पानीपत के प्रथम युद्ध, पानीपत के प्रथम युद्ध के लिए बाबर को निमंत्रण किसने किया था। निमंत्रण मतलब क्या है, न्योता कौन बैठाया था, ठीक ना। तो आपका इसमें क्या है दौलत खां लोदी, ए में दिया है दौलत खां लोदी, बी में दिया है आलम खां लोदी जो इब्राहिम लोदी के क्या थे, ये चाचा थे, इब्राहिम लो, लोदी के चाचा थे। और सी आपका दिया है क्या है राणा सांगा दिया है, ठीक ना। और डी में दिया है कि इनमें से सभी। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि इनमें से सभी आपका हो जाएगा। क्यों, क्योंकि दौलत खां भी लोदी जो है सो मतलब क्या है, ठीक ना, और आलम खां लोदी जो भी जो है से और राणा सांगा जो है से मतलब क्या है, तीनों क्या है आमंत्रित मतलब क्या है किए थे। और दौलत खां लोदी जो है ना, दौलत खां लोदी ये इब्राहिम लोदी के जैसे मतलब क्या है ये बड़े भाई थे। अगर अगला क्वेश्चन देखिए इसमें क्या दिया है, एक मिनट देखिए क्वेश्चन नंबर छः का दिया है कि पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में किसके किसके बीच हुआ था। तो पानीपत का प्रथम युद्ध जैसे 1526 ईस्वी में किसके किसके बीच हुआ था। तब का राइट आंसर जो है क्या है, बाबर और क्या है इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, ठीक ना। किसके बीच हुआ था, तो बाबर और क्या है इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जिसमें इब्राहिम लोदी जैसे मतलब क्या है हार गया था और बाबर जैसे मतलब क्या है विजयी हुआ था, ठीक ना। देखिए अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात क्या आपका दिया है कि बाबर ने पानीपत के युद्ध में किस नीति का उपयोग किया था। तो बाबर ने पानीपत के युद्ध में किस नीति का उपयोग किया था, ठीक ना। तो पहला आपका है मुगलमा नीति, दूसरा है तगमा नीति, और सी में है क्या दिया है रूही नीति, और डी में दिया है कि इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं। ऐसे बाबर ने पानीपत के युद्ध में जो नीति का प्रयोग किया था उसको हम क्या बोलते हैं? तु तुगलमा नीति। क्या था? तुगलमा, तुगलमा, तुगलमा नीति का जैसा मतलब क्या प्रयोग किया था। देखिए तुगलमा नीति हम किसको बोलते हैं? तुगलमा नीति उसको बोलते हैं जो मतलब क्या है सैनिक को जो सजाते हैं युद्ध करने के लिए, उसी को हम बोलते हैं क्या, हम तुगलमा नीति कहते हैं। और तोप को सजाने को विधि को हम बोलते हैं क्या, हम उस्मानी विधि कहते हैं। तो जो युद्ध में जो है मतलब बाबर जो है से क्या है तोप को जो सजाया था उसको हम क्या बोलते हैं, उस्मानी विधि कहते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर क्या दिया है, <clears throat> सात से देखिए आठ होना चाहिए, लेकिन यहाँ पास ए लिखा गया है, होना चाहिए कितना, क्वेश्चन नंबर आठ होना चाहिए। अच्छा सात से आठ होगा, ये लिखा गया है मिस्टेक से। <clears throat> अगला क्वेश्चन क्या दिया है कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध जैसे मतलब क्या है पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था। वो किसके किसके बीच हुआ था? तो बाबर और क्या है इब्राहिम लोदी के ही बीच अभी हुआ था। देखिए यहाँ भी क्वेश्चन में आपका है, ठीक ना। तब राइट आंसर क्या हो जाएगा? <clears throat> ए आपका हो जाएगा। राइट आंसर क्या होगा? ए होगा। क्वेश्चन नंबर नौ क्या दिया है कि भारत में तोप का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो भारत में तोप का प्रयोग सबसे पहले जैसे क्या है बाबर ने किया था। किसने किया था? बाबर ने किया था। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बाबर हो जाएगा, ठीक ना। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या दिया है, <clears throat> क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर दस दिया है। देखिएगा कि पानीपत के युद्ध में बाबर के दो, देखिए यहाँ पास भी थोड़ा मिस्टेक टाइप हो गया है, दो तोपची होना चाहिए, लिखा गया है दो बच्चे, दो तोपची होना चाहिए। क्या तोपची क्या होना चाहिए? दो तोपची होना चाहिए, ठीक ना। तो पानीपत के युद्ध में बाबर के दो तोपची, क्या है दो तोपची, तोपची मतलब दो जो तोप को मतलब क्या है चलाने वाले होते हैं, दो तोपची का नाम क्या था? तो दो तोपची का नाम क्या था? तब राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सी हो गया, यानी कि उस्ताद अली और क्या है मुस्तफ़ा खां हो आपका हो जाएगा, ठीक ना। आगे के क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा इसको क्लीन कर देते हैं तब ना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए। अब क्वेश्चन ग्यारह का बोल रहा है, <clears throat> कि पानीपत, पानीपत युद्ध, वन मिनट, हाँ, पानीपत युद्ध जीतने के खुशी में बाबर ने काबुल के प्रत्येक निवासी, प्रत्येक निवासी माने प्रत्येक व्यक्ति को एक एक चांदी का सिक्का देकर कौन सी उपाधि धारण किया था? मैंने पानीपत के युद्ध के जैसे मैंने बाबर जो है से पानीपत के प्रथम युद्ध जो मतलब जीता तो उसके खुशी में काबुल के प्रत्येक निवासी लोग को जैसा मतलब क्या है एक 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 जैसे मतलब क्या है चांदी का सिक्का दिया था, ठीक ना। और देकर जैसे मतलब कौन सा उपाधि धारण किया था, ये कौन सा उपाधि धारण किया था, तब का उपाधि धारण जो किया था से क्या था, कलंदर था। कौन है, देखिए राइट आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा कलंदर। क्या हो जाएगा, सॉरी यहाँ ये हो जाएगा कलंदर। कौन हो जाएगा, कलंदर। अब देखिए कलंदर के मतलब क्या होता है, तो कलंदर के मतलब होता है क्या, दानी होता है। क्या होता है, दानी। कलंदर के मतलब क्या होता है, दानी होता है, ठीक ना। जो मतलब क्या है, व्यक्तियों को जो मतलब दान देता है उसी को क्या बोलते हैं, दानी, यानी कि कलंदर। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर, क्लीन कर देते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर दिया है बारह, खनमा का युद्ध कब हुआ था? तो खनमा का युद्ध जैसा मतलब क्या है, पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर तेरह दिया है क्या है कि बा खनवा का युद्ध किसके बीच हुआ था? खनवा के युद्ध जैसे मतलब किसके किसके बीच हुआ था? तो खनवा के युद्ध जैसे मतलब क्या है, बाबर और क्या है राणा सांगा के बीच में हुआ था, जिसमें राणा सांगा जैसे मतलब क्या है हार गए थे और बाबर जैसे मतलब क्या है जीत गए थे। देखिए समझिएगा इसमें क्या हुआ था कि खनवा के युद्ध में जैसे मतलब क्या है तीन व्यक्ति इसमें जैसे मतलब क्या है भाग लिए थे। खनवा के युद्ध में जैसे मतलब क्या है अकेले मतलब क्या है राणा सांगा तो ऐसे लड़े थे है ये नेतृत्व यही थे हेड के रूप में, लेकिन इनको और भी पक्ष मतलब थे मतलब सपोर्ट किए थे। वो मतलब कौन किए थे, तो मोहम्मद लोदी थे। कौन थे, मोहम्मद लोदी, जो इब्राहिम लोदी के सबसे बड़े भाई थे। कौन थे, मोहम्मद मुहम्मद मोहम्मद लोदी थे। कौन थे, मोहम्मद लोदी, ठीक ना, जो इब्राहिम लोदी के क्या थे, बड़े भाई थे। और दूसरा आपका क्या थे, आलम लोदी थे। कौन थे, आलम लोदी, ठीक ना, जो इब्राहिम लोदी के क्या थे, वो चाचा थे। इब्राहिम लोदी के क्या थे, वो चाचा थे। यानी कि आलम लो, लोदी जो थे ऐसे क्या थे, इब्राहिम लोदी के चाचा थे। और क्या है, चंदेरी के थे मेदिनी राय, वो भी जैसे मतलब क्या है इसमें भाग लिए थे। किसमें, खनवा के युद्ध में। खनवा एक क्या है, आगरा के पास एक मतलब क्या है मैदान है, और इसी खनवा के मैदान में जैसे मतलब क्या है, पूरा युद्ध हुआ था। किसके किसके बीच? बाबर और क्या राणा सांगा के बीच में हुआ था। कब हुआ था? तो पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था, जिसमें जैसे मतलब क्या है, ये हार गए थे राणा सांगा, बाबर क्या है जीत गए थे, ठीक ना। चूँकि देखिए बाबर को खनवा के युद्ध जीत ए, खाना ए, खनवा का युद्ध जैसा मतलब क्या है जीतना बहुत ही उसको मतलब क्या था, मुश्किल था, ठीक ना। क्योंकि उसका उसमें जैसे मतलब क्या है चार पक्ष में इसमें मतलब यानी कि ए, राणा सांगा भी हो गए थे इसमें मिलल थे है ये, और मोहम्मद लोदी था, आलम लोदी था, और मेदनी यानी कि मेदनी चंदेरी के राजा कौन थे, मेदिनी राय, ये भी इसमें भाग लिए थे, ठीक है। तो आपका राइट आंसर समझिए कि सी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? सी आपका हो जाएगा। चलिए इसको क्लीन कर देते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है, चौदह दिया है। अब चौदह दिया है क्या कि बाबर ने किस युद्ध में जिहाद शब्द का प्रयोग किया था? तो आपका जैसे क्या है, खनवा के युद्ध में जैसे क्या है जिहाद शब्द का प्रयोग किया था। देखिए जिहाद शब्द का मतलब क्या होता है, अपने धर्म के लिए युद्ध क्या है लड़ना। अब इसी में जैसे मतलब क्या है बाबर ने जैसे मतलब क्या है अपने सैनिक को जैसे मतलब क्या है कूट कूट कर भर भर दिया था। जिहाद शब्द के नारा इतना मतलब दिया, भाषण माने जहाँ तहाँ मतलब सैनिकों को एकत्रित कर करके बने भाषण देने लगा, जिससे मतलब क्या है ए, बाबर के सैनिक लोग जैसे मतलब क्या है अपने धर्म के लेकर जैसे मतलब क्या है मर मिटने के लिए तैयार हो गए। यहाँ तक क्या है कि इसी युद्ध में जैसे मतलब क्या है बाबर ने जैसे मतलब क्या किया कि शराब पीने के ऊपर जैसे मतलब क्या है पाबंदी लगा दिया था, ठीक ना। जो बा, बाबर के जो सैनिक लोग थे जो शराब बहुत ज़्यादा मतलब पीते थे वो उसके ऊपर क्या है पाबंदी डाल दिया था। तो इतना ही आपको आपका राइट आंसर इसमें क्या होगा कि बाबर ने किस युद्ध में जिहाद शब्द का प्रयोग किया था, तो खनवा के युद्ध में किया था, ठीक ना। चौदह देखिए इसके बाद पंद्रह क्वेश्चन होगा तो इसका अगले दिन आप इसको बताएंगे, ठीक ना। ऐसे तो इसको बता ही दे रहना है तो इसमें तो खैर टाइप नहीं हुआ। खनवा विजय के बाद बाबर ने जिसकी उपाधि धारण किया था वह क्या था, गाजी की उपाधि धारण किया था। किसका उपाधि धारण किया था, तो गाजी की उपाधि धारण किया था, ठीक ना। क्या है गाजी, देखिए क्या होता है गाजी। गाजी के मतलब होता है क्या, विजेता। क्या होता है, विजेता होता है, युद्ध का विजेता होता है, ठीक ना। चलिए अगर VIDEO अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कम से कम शेयर और लाइक अधिक से अधिक कीजिए कि ताकि हम लोग का एनर्जी इसी से ही बनता है, ठीक ना। धन्यवाद।